कि अब देखके लेकिन हम लोग तो यहां पर सिर्फ यह ही इरेत्रोब्लास्टोसिस और फिटलीसिस परना है और कुछ निक परना तो देखें क्या होता है अ स्पेशल केस आप आरेसट नेगेटिव इनकोंपैटिबिलिटी इनकोंपैटिबिलिटी का मतला का होता है mismatching क्या होता है mismatching incompatibility का मतलब mismatching a special case of RH incompatibility has been observed between RH negative mother with RH positive fetus तो अब देख लिजे यहां पर क्या हो जा रहा है लपरा कि मान लिजे मदर जो है RH negative और उसके गर्व के अंदर क्या है RH positive बच्चा पल रहा है तो क्या होता है पहली बार में पहला pregnancy में कुछ जादा कुछ नहीं होता है क्योंकि हम लोग यहां पर पढ़ चुके हैं first time में कुछ नहीं होता लेकिन antibody तो त्यार कर लेता है अब देख लिए वही बात यहां पर कहा जा रहा है कि first pregnancy में कुछ नहीं होता है तो क्योंकि first pregnancy में जो है आपका RH negative antigen placenta को cross नहीं कर पाता है और fetal blood में mix नहीं हो पाता है तो अब देखे RH negative जो RH positive से मिलेगा नहीं तो फिर दिक्कत क्या होगा ठिक यानि कि अगर मा का blood बच्चे का blood से अगर नहीं मिलेगा तो फिर कोई दिक्कत नहीं है ठिक समझे है तो अब आगे देखे क्या का ज़रा है there is a chance of exposure or of RH negative with RH positive during first child birth लेकिन अब देखे जब तक जो है गर्वावस्ता में है जब तक क्या होता है प्रेगनेंशी प्रियर्ड में है गेस्ट्रेशन प्रियर्ड में है तो उस समय क्या होता है कि RH negative तो RH positive से मिलने का कोई chance नहीं है क्योंकि प्लासेंटा इसको घेर करके रखा होगा ठि क्योंकि प्लासेंटा तो डीटेच होगा तो यहां पर ग्लड मिक्स होने का chances होता है यानि कि RH positive जो है RH negative से मिक्स हो सकता है यह नहीं कि से और नहीं के 100% होना ही हो सकता है तो क्या होगा now RH negative mother start forming antibody against RS positive it forms within a month तो वहीं बात हुआ जो हम लोग पहले पढ़ चुके तो अब मदर क positive के against antibody बनाना शुरू कर दिये और फिर अगर next pregnancy में फिर से मान लिजिए कि next pregnancy conceive हुआ और फिर से fetus क्या है RH positive इस समय तो लेकिन बच्चा के लिए पूरा खत्रा से खाली नहीं है ठीक ना अब देख लिए क्या होता है तो आरेच antibody crosses the placenta placental barriers and enters into the fetal blood लेकिन यह अब प्रॉस कर जाएगा और फिर क्या कर जाएगा hemolysis cause करेगा हीम मतलब blood होता और lysis मतलब breakdown होता है और destruction होता यानि कि अब blood का destruction कर देगा यानि agglutination reactions कर देगा बच्चे में यानि कि बच्चे का RBC को जमा देगा मतलब destroy कर देगा अब देखिए क्या होगा अब तो देखिए अब तो यह हो गया बच्चा कर उलट जमा देगा लेकिन in severe hemolysis in fetus cause jaundice अगर मान लिजे कि बहुत बहुत जाएगा hemolysis बहुत जाएगा RBC का destruction हो चुगा तो इस case में बच्चे को क्या हो सकता जाएगा ठीक समझे कि आरबीशी में blue rubyne और blue wording बहुत बढ़िया मात्रा में पाया जाता है जिसके वज़े से क्या होता है जाएग डिस cause करने के लिए वो एनफ होता है more than sufficient है ठीक तो लेकिन इस conditions को pop-up करने के लिए चुमिट करने के लिए क्या होता है to compensate the hemoletis of more and more number of rbc there is rapid production of rbc not only from bone marrow दो आप समय में क्या हो जाता है और स्प्लीन भी बॉनमेरों के साथ साथ स्प्लीन और लिवर भी क्या करता है आरबीशी बनाना शुरू कर देता लेकिन देखिए इस समय में क्या हो जाता है सब काम करना शुरू कर दिया Now, many large immature cells in pro-erythroblastic stage are released into the circulation portions कि अब देखिए यहां प्र क्या हो रहा है कि क्योंकि बॉड्री का डिमांड है बहुत ज्यादा धरू कर दिस्टरेक्शन हो चुका है इसलिमांड बहुत ज्यादा है बॉडिन अब क्या हो रहाए इस समय में immature Rbc भाहर आ जा रहा है इमेच्योर, braking जिसको हम लोग क्या कहते हैं प्रोERYTो प्लास्टिक शच्वर्ट यानि कि अब तो अबर आरवीच to देदेगर प्रिकर्सर शेल ऑल ही थिक ना तो अब ये प्रिकर्सर शेल बाहरा आ जा रहा यह बाहर आ जा रहा है जो कि बरा होता है इस इस डिजिजीज को क्या करते हैं अब आपको यह पता चल गिया होगा कि एरेथ्रोब्लास्टोसीस पीटलीसिस में क्या होता है कि और च नेगेटिव ब्लड और स्प्लीटिव इंगों पॉजेटिव इंगेटिव लीवर और बॉर्ण वेरो विएउस सब और और जिसके वाज़े अगर बहुत ज्यादा है बहुत ज्यादा हो चुका बहुत ज्यादा ब्लड डिस्ट्राइब हो चुका अगर इस क्या हो सकता है सीवियर एनीमिया हो सकता जिसके वज़े से क्या होता है कि बच्चा मर भी सकता है और इसका लीवर और कि दोनों बारा हो जाएको लसी ने कि आब हो जाएगा कि करनी की टरर्स कि ये मिल जखते सब्सक्राइब हो जाएगा जिसके वज़े से क्या होगा कि मंद गुढ़ी भुक्या चैनल और इसको इससे बचा कैसे जा सकता ये देख लहाता है